दोस्तों, आज चेन्नई सुपर किंग्स और सनराइजर्स हैदराबाद की टीम के बीच आईपीएल का छियालीसवां मुकाबला खेला जा चुका है, जहां इस बड़े मुकाबले में हैदराबाद ने टॉस जीतते ही पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और दोस्तों उनका ये फैसला काफी अच्छा साबित हुआ क्योंकि 19 रन के स्कोर पर ही भुवनेश्वर कुमार ने रहाणे को आउट कर दिया था और दोस्तों रहाणे केवल 9 रन बनाकर आउट हुए थे। लेकिन दोस्तों इसके बाद ऋतुराज गायकवाड़ और ड्रायल मिचेल ने इसके बाद कमाल की बल्लेबाजी करी और दोस्तों इन दोनों बल्लेबाजों ने शानदार बल्लेबाजी करते हुए चेन्नई का स्कोर 100 रन के पार पहुंचा लिया था। और दोस्तों ये दोनों बल्लेबाज इस मुकाबले में अपना अर्धशतक पूरा कर चुके थे, जहां दोस्तों इन दोनों बल्लेबाजों ने दूसरे विकेट के लिए 107 रनों की शानदार पार्टनरशिप भी कर ली थी और दोस्तों चेन्नई की टीम एक बड़े टोटल की तरफ आगे बढ़ रही थी। लेकिन 126 रन के स्कोर पर जयदेव उनटकट ने ड्रायल मिचेल को आउट कर दिया और दोस्तों ड्रायल मिचेल 32 गेंदों में बावन रन बनाकर आउट हुए थे, जहां उनके आउट होने के बाद बल्लेबाजी करने शिवम दुबे उतरे और दोस्तों शिवम दुबे ने एक बार फिर से चेन्नई की तरफ से काफी कमाल की बल्लेबाजी करी, जहां इसके बाद ऋतुराज गायकवाड़ भी काफी कमाल की बल्लेबाजी कर रहे थे और इन दोनों बल्लेबाजों ने चेन्नई का स्कोर 200 रन तक पहुंचा दिया था। लेकिन जब दोस्तों ऋतुराज गायकवाड़ को अपने शतक के लिए केवल दो रनों की जरूरत थी, तभी टी नटराजन ने उन्हें आखिरी ओवर में आउट कर दिया और दोस्तों ऋतुराज गायकवाड़ चौवन गेंदों में तीन छक्के दस चौकों की मदद से अंठानवे रनों की शानदार पारी खेलकर आउट हुए और वो अपने शतक से केवल दो रन दूर रह गए थे। जहां इसके बाद बैटिंग करने धोनी उतरे और धोनी ने दो गेंदों पे पांच रन बनाकर not out रहे, तो शिवम दुबे ने बीस गेंदों में चार छक्कों की मदद से उनतालीस रन बनाकर not out रहे थे और इस तरह चेन्नई ने पूरे बीस ओवर खेलकर दो सौ बारह रन बनाए थे तीन विकेट के नुकसान पर। और जब इसके बाद हैदराबाद की टीम टारगेट का पीछा करने उतरी तो फिर दोस्तों उनकी शुरुआत बेहद ही खराब रही, क्योंकि 21 रन के स्कोर पर उनको एक के बाद एक दो बड़े झटके लगे और ये दोनों ही झटके तुषार देश पांडे ने दिए, जहां पहले उनकी गेंद पर ट्रेविस हेड तेरह रन बनाकर आउट हुए थे, तो इसके बाद अनमोल प्रीत सिंह अपना खाता भी नहीं खोल पाए थे। जहां इसके बाद अभिषेक शर्मा आक्रामक बल्लेबाजी कर रहे थे तो उनका साथ देने माकरम उतरे थे, लेकिन 40 रन के स्कोर पर तुषार देश पांडे ने अभिषेक शर्मा को भी आउट कर दिया था और वो 15 रन बनाकर आउट हुए थे। और दोस्तों हैदराबाद के तीन विकेट 40 रन के स्कोर पर गिर चुके थे। जहां इसके बाद चेन्नई की गेंदबाजी इसके बाद और ज्यादा खतरनाक होती चली जा रही थी, क्योंकि दोस्तों इसके बाद पतिराना ने माकरम को क्लीन बोल्ड मार दिया था और वो 32 रन बनाकर आउट हुए थे। जहां इसके बाद दोस्तों उनके एक के बाद एक विकेट गिरते जा रहे थे और पिचासी रन के स्कोर पर उनके पांच विकेट गिर चुके थे। और इसके बाद क्लासन भी 20 रन बनाकर पतिराना की गेंद का शिकार बन गए थे और इसके बाद अब्दुल समद केवल 19 रन बनाकर शार्दुल ठाकुर की गेंद का शिकार बने थे। और दोस्तों हैदराबाद के 119 रन के स्कोर पर सात विकेट गिर चुके थे और उनकी हालत पूरी तरह इस मैच में खराब हो चुकी थी। और ये मुकाबला दोस्तों हैदराबाद की टीम बुरी तरह हार गई, क्योंकि उन्हें आखिरी 22 गेंदों पे ये मुकाबला जीतने के लिए पूरे चौरानवे रन बनाने थे। और इसके बाद दोस्तों चेन्नई ने ये मुकाबला काफी आराम से जीत लिया और इस जीत के साथ दोस्तों चेन्नई की अब पॉइंट्स टेबल में पूरी तरह 10 पॉइंट हो चुके हैं और उन्हें पॉइंट्स टेबल में भी अच्छा खासा फायदा पहुंचा।